नमस्कार, मैं प्राध्यापक doctor Rajendra Deshpande, MD in Ayurveda from Pune, आप सबका मेरे Ayurveda Academy यूट्यूब चैनल में सहर्ष स्वागत करता हूं। आज की दवा जो है वो बहुत ही पॉपुलर है, लोकप्रिय है, वैद्योगण में भी है और लोगों में भी है। बहुत सारे लोगों के घर में ये Dashmularishta करके दवा जो है वो मतलब होती है। तो Dashmularishta ये उपयुक्त दवा है आयुर्वेद की। उसमें प्रमुख घटक द्रव्य जो है उसको बोलते हैं दशमूल। मूल का मतलब होता है roots, roots of the plants. So जिसके रूट्स उपयुक्त होते हैं ऐसी दस वनस्पतियां हैं मेडिसिनल हर्ब, जिसका नाम है, उसमें है बृहत पंचमूल और लघु पंचमूल, है ना, बृहत और लघु पंचमूल, जैसे कि शालीपर्णी, पृश्निपर्णी, बृहती, कंटकारी, गोक्षुर। आप लिखते जाइए, शालीपर्णी, पृश्निपर्णी, बृहती, कंटकारी और गोक्षुर, है ना। शालीपर्णी, पृश्निपर्णी, बृहती, कंटकारी, गोक्षुर ये होती है। और उसके अलावा बिल्व लिख दीजिए आप, बिल्व, अग्निमंथ, शोनाक, पाटला और टेंटू। बिल्व, बेल, अग्निमंथ, शोनाक, पाटला और टेंटू, तो कुल मिलाकर ये दस हो गए, ठीक है। इसके अलावा Dashmularishta में हरड़ रहती है, हिरड़ा। उसके अलावा पुष्करमूल है, शहद है, गुड़ का मतलब जैगरी है, धाइटी के फूल है, लवंग, कंकोल, वाड़ा, श्वेतचंदन, जायफल है, चातुर्जात है, पिंपड़ी है और सबसे बढ़िया द्रव्य है कस्तूरी, ठीक है। तो ये Dashmularishta बनाने के लिए क्या करते हैं, प्रथमतः कंटकारी जो दस रूट्स मैंने आपको जो बोलाया, शालीपर्णी, पृश्निपर्णी, ये सब दस टेन रूट्स जो हैं वो और हरड़ और पुष्करमूल, इन सब का काढ़ा बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? काढ़ा का मतलब डिकॉक्शन। और इसमें लवंग, कंकोड़ इत्यादि औषधि चूर्ण मिलाकर उसमें गुड़ और धाइटी के फूल डालकर उसकी संधान क्रिया मतलब अल्कोहलिक फर्मेंटेशन किया जाता है। ध्यान से सुनिए, ये छह महीने लगते हैं बनाने के लिए, ठीक है। तो ये संधान प्रक्रिया है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन है, नेचुरल अल्कोहल उसमें आ जाता है। तो इस कल्प में दशमूल काढ़ा ये भी मिलता है मार्केट में, कई कंपनियां दशमूल काढ़ा भी बनाते हैं। फिर ज़्यादा पॉपुलर जो है वो Dashmularishta है। मैं थोड़ी सी तुलना भी कर देता हूं कि दशमूल काढ़े के सरीके इसमें भी दशमूल ये महत्वपूर्ण घटक होने के कारण इसका उपयोग भी दशमूल काढ़े के समान सभी प्रकार के वात विकार में किया जाता है।
तो Dashmularishta is the best medicine for vata problems. आप तो जानते हैं आयुर्वेद में वात पित्त कफ ये बायो एनर्जीज हैं। वात हर तरीके के मूवमेंट्स के लिए जिम्मेदार है, पित्त पचन व्यापार के लिए, और कफ जो है वो न्यूट्रिशन के लिए, स्टेबिलिटी के लिए। तो इसमें से जो वात विकार रहते हैं वो बहुत ही खतरनाक होते हैं, लोगों को पीड़ा देते हैं, वेदना निर्माण कर देते हैं। तो प्रैक्टिस में जो भी मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर्स बोलते हैं, न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स बोलते हैं, जैसे कि आपके स्नायु की दुखापत हो या हड्डी की बीमारी हो या बोन जॉइंट्स जो बोलते हैं संधि की बीमारी हो या न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हो, उन सब में ये वात विकार होने के कारण Dashmularishta का बहुत अच्छी तरह से फायदा मिलता है। जहां जहां भी आपको लगता है कि वेदना है, वेदना वात दोष के प्रकोपित होने के बगैर नहीं होती। आप मानो कि वेदना है तो वात प्रकोप हो ही गया है, वात का इम्बैलेंस है, वात का असंतुलन हो गया है, ठीक है। उसके अलावा सुप्ति बोलते हैं, बाधिर्य जिसको चिमचिमायन कहते हैं, टिंगलिंग नमनेस बोलते हैं, हाथ पैर को आ जाता है, तो उसमें भी ये Dashmularishta बहुत काम करता है। आप तो जानते हैं कि ये जो आसव और अरिष्ट हैं ये कैसे हैं? फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स, संधान क्रिया द्वारा बनाई गई दवाएं। तो ये हमेशा काढ़े के तुलना में ज्यादा कार्यकारी होते हैं। आसव अरिष्ट का कार्य शरीर के सूक्ष्म अवयव तक पहुंचता है, सेल्युलर लेवल पर उसकी एक्शंस होती है, ठीक है। तो ये हमेशा ध्यान रखिए कि आसव अरिष्ट ये काढ़ा की तुलना से अधिक कार्यकारी रहते हैं। तो इसी इस तरीके से दशमूल काढ़े के बगैर आप Dashmularishta का इस्तेमाल अधिक, जिसको बोलते हैं ना, स्ट्रांग तरीके से कर सकते हैं। Dashmularishta में दशमूल के अलावा हिरडा भी है, और जो हरड़ है हिरडा, वो एक्सलेंट अनुलोमक है। अनुलोमक का मतलब होता है वात की गति प्राकृत रखने वाला अनुलोमक, चाहे वो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स हो, चाहे वो न्यूरोमस्कुलर कंडक्शन हो, चाहे वो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव एक्टिविटी हो, केमिकल ट्रांसपोर्ट हो, या अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन कुछ ट्रांसपोर्ट हो रहा हो, तो ये सब की सब जो गति है वो प्राकृत रखने का मतलब है अनुलोमन करना, ठीक है। Dashmularishta में जो शालीपर्णी और पृश्निपर्णी ये जो वनस्पतियां हैं ये हृदय के लिए बेहतरीन है। इसके अलावा आप तो देखा है कि Dashmularishta में कस्तूरी के भी संस्कार हैं। कस्तूरी एक हृदय उत्तेजक है, कस्तूरी हृदय को बल देती है, इसीलिए Dashmularishta ये दवा हृदय विकार में, जहां हृदय में वेदना होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, अंजाइना पेक्टोरिस, तो इसमें यह Dashmularishta बहुत अच्छा उपयुक्त साबित हुआ है।
इसके अलावा कई जन को लो ब्लड प्रेशर की शिकायत होती है और उसके कारण चक्कर आ जाती है, गिडीनेस होता है, थकान महसूस होती है, छाती में दिल में धड़धड़ होती है, जिसको बोलते हैं पाल्पिटेशन, हृदय द्रव आयुर्वेद में कहा है। अपने ही हृदय के ध्वनि खुद को सुनने को आते हैं, उसको बोलते हैं हृदय द्रव in Ayurveda, palpitation in modern medicine. तो इसके लिए भी ये Dashmularishta काम करता है। कस्तूरी हृदय को और नाड़ी को बल देती है, तो इसी कारण जिसको भी लो ब्लड प्रेशर की शिकायत है उनमें आप Dashmularishta दे सकते हैं। Dashmularishta में पुष्कर मूल नाम की एक वनस्पति है, तो ये पुष्कर मूल का कार्य ज्यादातर उरस्थान में होता है और हमारे चेस्ट रीजन जो है उरस्थान, उसमें क्या है, फेफड़े हैं, लंग्स बोलते हैं, और हृदय मतलब हार्ट है। तो यहाँ लंग्स में हो, फेफड़े में हो या हृदय में हो, कभी भी कौन सी भी कारण से वेदना उत्पन्न हुई है तो उसमें आप बिल्कुल Dashmularishta दे सकते हैं। मतलब चेस्ट रीजन में कहीं भी आपको दर्द है, सीने में दर्द बोलते हैं ना, तो Dashmularishta का जरूर इस्तेमाल कीजिए। कस्तूरी जो है वो कफनाशन है, कफ का शोषण करती है। तो जब भी पेशेंट को ज्यादा कफ आता है, फेफड़े से ज्यादा कफ निकलता, उत्पन्न होता है और निकलता है, तो उसके लिए Dashmularishta एक्सपेक्टोरेंट काम करती है, वो कफ निष्कासन का काम करती है। उसका उपयोग ब्रोंकियल अस्थमा, दमे की बीमारी जहां ज्यादा कफ हो, या ब्रोंकाइटिस हो, स्मोकर्स कफ हो, चाहे वो न्यूमोनाइटिस की बीमारी हो, या चाहे आप कह सकते हैं कि ब्रोंकिएक्टेसिस की बीमारी हो, जहां ज्यादा से ज्यादा बलगम तैयार होता है, तो वो खत्म करने के लिए और बाहर निकालने के लिए Dashmularishta काम करेगी। ठीक है, तो दशमूल, पुष्करमूल, कस्तूरी और पिंपली, दशमूल, पुष्करमूल, कस्तूरी और पिंपली, ये श्वसन मार्ग पर उपयुक्त वनस्पतियां हैं। तो इसीलिए Dashmularishta का उपयोग आप श्वास व्याधि जैसे दमा कहते हैं, अस्थमा कहते हैं, खांसी की बीमारी, प्लूरसी बोलते हैं, हृद्रोग बोलते हैं, इन सब में Dashmularishta अति उपयुक्त रहता है। इसके साथ साथ इसमें लवंग, कंकोड़, वाड़ा, श्वेतचंदन, जायफल, चातुर्जात, कस्तूरी, ये सब सुगंधी है। ध्यान से सुनिए, सुगंधी, सुगंधी का मतलब उसमें एरोमेटिक ऑयल्स होता है। तो ये हमेशा जो भी सुगंधित द्रव्य है, जो भी एरोमेटिक वनस्पतियां हैं, ऑयल है जिसमें, वो जिस जिस कौन सी भी, यहां तो Dashmularishta में है, तो सुगंधित द्रव्य हमेशा वातानुलोमन का कार्य करती है।
ठीक है, तो Dashmularishta ये बेहतरीन वातघ्न, वातनाशन का, वात, वात को संतुलित रखने में मदद करने वाला, बिगड़ गया हो तो वात को संतुलित करने वाली ऐसी ये दवा है। सभी प्रकार के आर्थराइटिस में आप इसका जरूर इस्तेमाल कीजिए, चाहे वो रूमेटॉइड हो, चाहे वो रूमेटिक फीवर हो, चाहे वो गाउट हो, चाहे वो ऑस्टियोआर्थराइटिस संधिवात हो, कौन सी भी मस्कुलोस्केलेटल, हमारे सीने में दर्द है, पीठ में दर्द है, कमर में दर्द है, पैरों में दर्द है, हाथ में दर्द है, दर्द का मतलब आ गया तो आपको Dashmularishta इस्तेमाल करना है। दो से चार चम्मच दवा दिन भर में दो बार देनी है, पानी के साथ समभाग पानी में डाल लेकर आप दे सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आप जरूर लाइक, शेयर और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल बटन है उसको प्रेस कर दीजिए, जा, जा, जिसके द्वारा आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। मैं आप सबके प्रेम और, अ, कोऑपरेशन, सहकार्य के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह एक नई आयुर्वेदिक दवा की इंफॉर्मेशन या माहिती के साथ। धन्यवाद।